और E yağन फर है और पीडिय अपस्य लगा लो उसके उपर इस ऑगर किसी मॉलीक्योल में तो अगर नुट्रल मॉलीक्यूल है होज़ों डाइटोमीक है TO होगा नहीं उसमें तो उसमें तो और ड्लेक्ट्र नहीं होंगे न ईवशाम भर हैंगो उसमें लेकिन कोई आयन है या हेट्रोडायटोमिक मोलिक्यूल है तो पॉसिबिलिटीज डूराइज जायतर कुस्च्चन आपके बॉंड उडर निकालने के आएंगे पेरामेगनेटिक डायमेटिक करेक्टर तो उसके पीडियेप सी बताई दिया कारवन मोनोकसाइड के लिए एलेक्ट्रोनिक सिग्मा स्टाइड टू एस को पाई और पाई स्टार के बीच में उठा कर लिखो लिखो सेप्स ओफ मॉलिक्यूलर ओर्विडल्स विविटी बोलती है कि हमें विविटी बोलती है कि atomic orbital overlap करते हैं दो combining atom के जायो same element के atom हो यदिफेरिंट element के atom हो और overlap करने के बाद overlap करने के बाद हम लोग recording start atomic orbital overlap करने के बाद दो तरह की overlapping करेंगे एक head on और दूसा lateral overlapping करते हैं तो sigma bond बनता है यहां पर head on करेंगे तो positive overlapping होगी constructive interference additive interaction होगा तो हम लोग बोलेंगे sigma बनेगा और अगर negative overlapping होगी तो sigma star बनेगा anti-bonding बनेगा तो anti-bonding molecular orbital negative overlapping से बनते हैं और bonding molecular orbital positive overlapping से बनते हैं zero overlapping एमो थेरी के नुसार भी acceptable नहीं है proper orientation यहां पर भी चाहिए बाकी सब चीज़े zero overlapping में consider करते हैं molecular orbital की shape क्या होगी और depend करता है कि किस तरह के combining atomic orbital है अलिको shape of molecular orbitals shape of molecular orbital is complex simple shape नहीं होती complex shape होती है and it depends on nature of combining atomic orbitals it depends on nature of combining atomic orbitals देखो हमें कौन सच है यह sigma 1s, sigma star 1s, sigma 2s, sigma star 2s तो यहां तो ss की overlapping हो रही है sigma 1s, sigma 1s कम बनेगा जब दो एटम के 1s, 1s orbital overlap परेंगे constructive interference से फिर हमें क्या चीए sigma 2pz, sigma star 2pz यानि कि pp overlapping से हम बनाएंगे और फिर हमें π2px, π2py यानि कि pp की sideways overlapping हम लोग करवाएंगे तो ss, pp overlapping हमें देखनी है जो हमें 20 electron species तक molecular orbital की shape काम आएगी उसमें लेकिन और भी था है कि molecular orbital बनते हैं आपके हम सबसे पहले s-orbital और s-orbital ss overlapping की बाग करते हैं s-orbital, ns-orbital spherical in shape यह आपका अच्छो सर अवाज कम आरी है आपके तर अब की आवाज नहीं आरी नहीं आरी है कम आरी है तर अब क्यों आरी हम कर न करू 되어 कि इसके ब्सक्राम आहरे आविसे अधिर कम कर प्रीं किसन हो कित और दो हुआ अभी भीवे कंट रही अभी थीख नहीं कर लिख दंनाव नहीं कि हा बट हर अब और अबひा अब मेम आ चाहिक कर थ्त्थ्क हे ए और एक थे कुंट writes भीज्ट्रेंट 他 है यसर अट् आपके आवाज नहीं आरी आपके यापर नेट प्रोब्लम है इसलिए नहीं आरी शुबम अभी भी आवाज नहीं आरी आपको अगलो बाकी बच्चों का ओगा जा रही है ना यस सर यस सर ओके फाइन फाइन तो यह वनेस और वनेस देखो बच्चों अगर हम यह वनेस और वनेस और वनेस और बिडल की बात करें तो सिग्मा वनेस और सिग्मा स्टार वनेस बन जाएगा अगर हम टूएस और टूएस की बात करें तो सिग्मा टूएस और सिग्मा स्टार टूएस बन जाएगा depends करता है कि positive or sleeping कर रहा है या negative or LAP인 कर रहा है constructive interference ya fire destructive constructive interference मतलब additive effect ओर destructive interference मतलब subtractive effect तो si a plus si b यहांपे wave function का sign यह है psi a plus si b कर देते है यहांपे wave function का sign यह है लेकिन sign a minus all aboutncop a mean इसकी ओर लेपिंग अगर हम करवाएंगे बच्चों, तो क्या रहेगा आपका अटो मिक और बिटल ओर लेप किये, जहां पर यह क्या है, कंस्ट्रक्टिव इंटर्फिरेंस है, जहां पर ओर लेपिंग हुई, वहां पर इलेक्ट्रोन क्लाउड बढ़ जाएगा, दूसे साइड से इलेक्ट्रोन क्लाउड वहां पर खिचा चला आएगा, यही है आपका कंस्ट्रक्टिव इंटर्फिरेंस, य इसका यहां तक तो वीवीटी नहीं बता दिया था सिग्मा पॉंड हेड़न ओर्लेपिंग यह इंटर न्यूक्लियाई को बिलाएंगे तो इंटर न्यूक्लियर एक्सिस बन जाएगी है लेकिन इस से मैं मोलीकुलर ओर्बिटल अब एमो थियरी क्या बोलती है कि ओर लेपिंग के बाद अटोमिक ओर्बिटल जूमंतर होकर नए मोलीकुलर ओर्बिटल बनते हैं तो यहां पर उसकोर्णक्लाव बढ़ जाये गा और इस साइट से ऐस्तरव खचके सा आजाएगा जहां पर आप और यहां तो आपका उसकोरो. इस तिर्फ और यहां जैल्यावड पष़़ बिलीच इंक्रीज हो झायेगा Moy तो तो मेजर आजये क्लावड रहे गा जाय का वो इस तरव और यहाँ से एलेक्रान क्म हो जाय गा तो यह बन गया सिमा वन्स अगर यह टूऴेस होता यह भी टूवेस होता तो यह सिंग मा वेस हो जाता लेक्ट्रोन क्लाव पॉजिटिव पॉजिटिव यह बिल्कुल थोड़ा स्मेट्रिक सा बना लेना कुछ लोग सिग्मा वनेस को ऐसे बना देते हैं बीच में और लेपिंग है तो थोड़ा सा इसको ऐसे दिखाते हुए सिग्मा वनेस तो आपको थोड़ी सेफ इसकी डिफर करती भी मिलेगी यह बॉंडिंग मोलिकुलर ओर्बिटल है अब क्या करें यह साई ए माइनस साई भी है डिस्ट्रक्टिव इंटर्फिरेंस यह कंस्ट्रक्टिव एडिटिव यह साई इसको सोचने का तूछ तरका को पोजिटिव कर दो और जो माइनस में उसको नेगेटिव्क कर दो आप जानते ही हो एकस माइनस वाई-एकस फ्लरस माईनस वाई तो इसको मैं यहां पर प्लस कर दूँ और यहां पर माइनस कर दूँ बात बराबर है तो यहां पर बच्चो जैसे और लेपिंग होगी है डिस्ट्रक्टिव इंटर्फिरेंस है यह पोजिटिव और यह नेगेटिव आप लोग बड़े प्यार से लिख लेंगे जहां पर ओर लेपिंग होगी है वहां पर डिस्ट्रक्शन हो जाएगा जयानि कि वहां पर इलेक्रों नेंस्टी कम हो जाएगी तो इलेक्रों नेंस्टी इस और बागेगी दूसरे साइट बाग जाएगी नुकलिय के इदर और इसकी एधर बढ़ जाएगी तो इधर ओर लेपिंग डिस्ट्रक्शन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा एक नूपलिय ये है दूसरा नूपलिय ये है इसका एलेक्राण क्लाउड इधर बढ़ जाएगा तो सिचुएशन इस लाइक देस ये हो गया और इधर भी लाइक दिस यह हो गया अगर 1s1s है है यह दोनुँ तो इसको सिगमा स्टार 1s क्योंकि डिस्ट्रक्टिव इंटर्फिरेंस वह तो स्टार लगाएंगे 2s 2s है तो इसको सिगमा स्टार 2s बच्टिब यह स्टार वाले anti-bonding है negative destructive interference से यहाँ पर आप देखोगे anti-bonding molecular orbital में star वालों में हर्दम nodal plane जरूर रहेगी तो one nodal plane is there यहाँ पर positive बोलेंगे और यहाँ पर negative बोलेंगे इसको क्या बोलेंगे this is one nodal plane आपको objective पुछेंगे कि nodal plane bonding molecular orbital में रुविटल में वी शकती है यहाँ आपको बैंगे तो कोई anti-bonding molecular orbital में nodal plane होती ही होती है एक या एक से जादा तो one nodal plane is there in sigma star 1s and sigma star 2s दो वर्ड आते हैं अभी आवाज आ रही है सुबंग तो इसी इनुटेजिया तो मतलब आपके एंड़ में पर नेट का कुछ पूश्छी हो गया सबीकर नी आती तो मेरे एंट पर हो सकता है तो देखो नौडल प्लेंग सिंगा स्टार्ट वने सिंगा स्टार्ट टू है पाटिक है एक नॉडल प्लेन है इसकी सेब यह बहुत यासान इसका सेब अगर जिस तरह मैंने बोला है उस तरह आपने ध्यान दे लिया तो बहुत आसान है सेब पॉंपलेक्स जरूर है यह तो स्पेरिकल है लेकिन यह स्पेरिकल है नहीं इस इस नॉट पर इस इस नॉट स्पेरिकल तो इलेक्रों क्लाव रिजर पर जायेगा इस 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 आर्मोली कुलर और विटल सिक्मा वने सिग्मा स्टार मने सियं मॉली कुलर और यह जिरेट एं अन जिरेट सिंग अ मीचिए यह नं पंधा यह वो यह थिरेडभ लूट न सिंग में ऑन पाइन स्टार और सिंग्मा पाइस्टार पाइर रहीं मॉन जिरेट करते हैं स्मेंट्रिक्स में तरिक मतला यह पूरा एलेक्ट्रोण क्लाउड है इस इस नुलिया के एक से भी अर्बिटल बन गया जिसको और रहे हैं और लेपी मप्यूर्ट में और दूसरा अंटी बोला यह हो गया बोंडिक मुल्डिक नोडल प्लें नहीं है यह एंटी बॉ अब देखो अगर मैं यहां पर बोलू तो बताओ इसके बिल्कुल सेंटर से इधर चलो एक्स इस्टेंस इसटेंस बिल्कुल इसका सेप ऐसे है कि आपको लग रहा है कि हाँ दोनों तरह इक्पर डिससेंट पे एक जरसी सिच्टुएशन है इधर भी चलो इधर भी चलो तो स पड़ेंगे स्मेटरिक है, के समेत्रिक है जितनों स्मेटरिक है यह सहां गया? यह तो जिरेड हो गया, क्या हो गया, जिरेड हो गया, स्मेट्रिक है, लेकिन इधर बात करें, इसको बीच ओ बीच सेंटर पे पोइंट लो, इधर चलें तो नेगेटिव, लेकिन इधर चलें तो पोजिटिव साइन ओफ फंक्शन हो गया, तो स्मेट्री नहीं है, इधर चल के लिए तो बीचो बीचिक, molecular orbital multi-centric होता है यानि कि multiple nuclei के influence में electron cloud होता है, यह atomic orbital है तो एक ही nucleus के influence में electron cloud है atomic orbital में एक ही atom का nucleus होगा, molecule में कई nuclei होता है, molecular orbital में electron cloud is under the influence of multiple centers, multiple nuclei यह आपका nodal plane हो गया this is your nodal plane थोड़ा ज्यादा बन गया वोस orbital को टच नी करना यह nodal plane हो गया ठीक है तो constructive interference bonding बनाता है और destructive interference यानि की subtractive effect anti-bonding molecular orbital बनाता है, as simple as that अब हम पाई की बात करते हैं हमने z-axis inter-nuclear axis वानली, if z-axis is inter-nuclear axis तो हमें पता है, p-z, p-z की overlapping से head-on होगी, sigma बनेगा और तो p-x, p-x से and p-y, p-y से पका पाई बनेगा होगी इनसे पाई और पाई स्टार बनेगे पाई वाले constructive sigma and sigma स्टार बनेगे sigma p बनेगा, जैसे sigma 2p है यह दोनों 2p, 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 orbital है पी-z, p-z वाले, 2p, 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 sigma स्टार, 2p, z and so यह 2p, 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 x है तो पाई 2p, 2p, x बनेगा एन पाई स्टार, 2p, x बनेगा यह पी-वाई-पी-वाई है तो इधर पाई 2p, y बोलेंगे हम लोग और पाई स्टार, 2p, y बोलेंगे हम लोग ठीक है से वोई चीज़ अब हम बात करते हैं पी-पी ओरलेपिंग सबसे पहले p-z, p-z ओरलेपिंग ले लेते हैं मतलब सिग्मा बनाने वाली तो p-z, p-z ओरलेपिंग लेगे तो दोनों p-z, p-z अपस में माल लेते हैं कि यह इंटर न्यूपलियर एक्सिस है जैसे O2 में दो ओक्सिजन थी तो यह जड एक्सिस बनाई एमने डेस डेस से तो एक का p-z रहेगा ऐसे और दूजरे ओक्सिजन का p-z रहेगा ऐसे यह नाइट्रोजन हम लोग जानते हैं कि एक पोजिटिव लोग एक नेगिटिव कंस्ट्रक्टिव इंटर्फियरेंस करवाना है तो ऐसे यह साई A हो गया यह साई B हो गया एड कर देते हैं दूसरा अगर हम बात करें सेम डिस्ट्रक्टिव इंटर्फियरेंस यानि कि सब्ट्रक्टिव इफेक्ट पीचेट पीचेट गई दो एटोमिक ओर्बिटल ओर्लैब करेंगे तो दो मॉलिकुलर ओर्बिटल बनेंगे साई A सुपन दो यह अगर दिखाते हैं मॉलिक झाराव VBT की कहानी आहत चलती है. अब क्या देखा हमने कि यहाँ पर constructive interference हो रहा है तो यहाँ पर electron cloud बढ़ेगा तो इस पी orbital में इधर constructive interference हो रहा है तो इधर से electron cloud किसके इधर आजाएगा और इसका इधर हो रहा है तो इसका यह लोग चोटा हो जाएगा यह बड़ा हो जाएगा तो यह तो VBT हो गई अब MOT मतला दो nuclei है बीचो भीच electron cloud बढ़ने वाला है और इधर से स्रिंक हो जाएगा तो यह electron cloud is like this बीचो भीचो भीचो आपका बढ़ गया electron cloud increase wherever there is constructive interference और अगर हम दूशी तरह बात करें electron cloud काम हो जाएगा यह माईशन हो जाएगा आरे अच्छो यह है negative positive यह negative positive यह क्या हो गया यह मान लो 2p z 2p z है 2p z 2p z है वे सिग्मा बनेगा ना क्योंकि head on overlapping हुई है तो यह सिग्मा 2p z के लाएगा constructive interference तो सिग्मा यहाँ पर अगर मैं बात तूरू तो destructive interference negative positive लेकिन इसका sign शाही पोसिट कर दो आप यहाँ पर क्या करेंगी यहाँ पर डिस्ट्रीक्षन हो जाएगा तो electron cloud इस वाले लोग में बाग जाएगा इसके इस वाले लोग में बाग जाएगा करने क हो तो क्या हो गया कि घर में बात करों तो इधर तो इलेक्रों उच्ट्रैक्शन हो गया तो इदर ये लेक्र Chicago sexy ऊपिजायगा दल सरहLove-जाई गया लिह सबमाइ यहां पर यह आपका एक नौडल प्लेट बन चुका है सब लोग दो लोगी नौडल प्लेट मतलब वो बाद जहां पर प्रोप्रोटी और फाइन देलेक्रों जीरो हो उस प्लेट बोलेगे पता ही आपको दो अब मुजा कि दो मैं अ मुझे बताऊ। को एसकेल कि बल्कुल से इदर चलें तो न्यूकलीजब और न्युकलीजब नेगेटिवनक्टि अंगेटिंग इदर चलें तो ये वह बल्कुल सीटाव पॉजुचिवन जिदीन तो सेम यानि कि स्मेट्रिक है तो यह जी रेड हो जाएगा सिग्मा टूपी जाएगा इसकी अगर मैं बात कुरूँ तो इस बिल्कुल बीचो भी सेंटर ले लो इधर इधर चलें तो नेगेटिव पोजिटिव आगे फिर पोजिटिव नेगेटिव तो सिग्मा और सिग्मा स्टार में सिग्मा टूपी जर्ड कोई भी हो आपका जिरेड होता है और सिग्मा स्टार अंचिरेड होता है ऐसा आपने देखा या पर वन नोडल प्लेन इस देर इस नोडल प्लेन इस नोडल प्लेन अमने अतोमिक और बिटल नोडल प्लेन नोड इस इकोल तो एल के बराबर था ठीक है इनके सेफ आपने देख लिए आपको पुछेंगे वड़ इस दा नंबर ओफ नोडल प्लेन प्रेजेंट इन सिग्मा टूपीज़ड एल सिग्मा स्टार टूपीज़ड तो उपर वाले में तो नहीं है लेकिन सिग्मा स्टार में एक नोडल प्लेन है या अपका आंसर हो जाएगा इस तरह उब्जक्ट आपको पहले वाला यह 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 यहश्य immortता है pow को टॉक करताशा है झाल झाल डोला प्जून स्कितै काथ बाता मौरों भील झाल झाल i Ho झाल झाक ःट्टोड्टह पनॹ़मक् inviting पीड़िवाई पीड़िवाई से वांडिक मोलेकुलर और एंटीबॉनिक मोलेकुलर ओर्बितल बनाएंगे पाई एंड़ पाई स्टार पनाएंगे वो देखो माल लेजी यह एकक्सिस है पर्पेंदिकलर्ड टू यह तो आपने जाड एक्सिस ले लिए थी बन माल निजी एक oxygen atom का ये P orbital है और दूसरेगे वाले oxygen atom का ये P orbital है दूसरे oxygen atom का की P orbital है this is psi a and this is psi b, हर Orbitल एक गेज़ी पोजिटिव पोजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पोजिटिव नेगेटिव शाइए माइस साइए प्लस साइड यह एगा अब वीवीटी क्या बोलती है कि हो गई ओर लेपिंग नेकिन मो बोलता है कि ओर लेपिंग के बाद एटोमिक ओर्बिटल चुमंतर उसके जगह पर नए ओर्बिटल बन जाते हैं आप बिल्कुल स्मेट्रिक बना लेना सुन्दर तरीके से इस नेगिटिव को आप इन्वोल करो तो इनका साइन्च हो जाएगा यह नेगिटिव और यह उसने क्लिए तो यह destructive interference हो गया ओपर वाला constructive interference हो गया additive effect is subjective effect अब जहां एलेक construction होगा जहां और लेपिंग हो रही है यहां in between the nuclear region में इधर और लेपिंग हो रही है तो यह लेक्न प्लाओच अपर पाड़ के बढ़ेगा और लेपिंग region में ओपर और नीचे इधर भी बढ़ने वाला इधर भी बढ़ने वाला है ठीक है तो जो यह inter nuclear axis है जड़ एक्सेस उपर भी electron cloud बढ़ गया और नीचे भी electron cloud बढ़ गया तो क्या situation रहेगी उपर भी electron cloud ऐसे और नीचे भी electron cloud ऐसे हो जाएगा ऊपर वेव फंक्शन नीचे नेगी तो यह बिल्कुल स्मेट्रिक है जैसा उपर है वैसा ही नीचे है मेला दे में जहेंका तो सरीके शैद मेरे बनाने साब को नहीं लग रहे होंगे इसलिए मैंने किल्यदली बोल दिया क्योंकि मेरे को नहीं लग रहेगी झाल झाल नहींट ऐसे इक तो बन गए आप का पाई टूपी मॉइड और टूपी वाई और टूपी यह है विज़ेगा पाई टूपी ओडिलाई लेकिन यहां पे और लेक्ट्रिक्टिक्शन हो रहा है तहीं है यहांएलेंट ख्लाउड चूमंतर हो जाएगा तो इस से जो आँवलिक् तो यहां पर destruction हो जाएगा तो इलेक्रों क्लाउड इस in between the nuclei तो गायब हो जाता है Antipointing में देखोगे in between nuclei electron cloud गायब हो जाता है क्योंकि दो nuclei के बीच में overlapping होती है तो क्या होगा दो nuclei है यहां पर गायब हो गया तो अधर भाग जाएगा पोजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पोजिटिव आप देख सकते हो इधर से आप थोड़ा gap भी बना सकते हो क्योंकि इधर भी एक nodal plane होती है और इधर भी एक nodal plane साप-साप दिखाई दे रहा है यह हो गया 5 स्टार 2PY माल लीजी यह 2PZ है माल लीजी यह 2PZ है तो यह पाई स्टार 2PZ बन जाएगा और यह पाई 2PZ बन जाएगा और यह पाई 2PZ बन जाएगा तो आप जिस हिसाप से लोगे उस हिसाप से जो एक्सिस लोगे वो सिक्मा बना लेगा और बचे हुए 2PZ बना लेगा नॉडल प्लेन यहां पर भी देखो एक नॉडल प्लेन है क्या समझ में आया कि यह तो bonding molecular orbital है constructive interference यह एंटी-bonding है तो आपका bonding और anti-bonding molecular orbital में bonding molecular orbital में यहां तो आपका nodal plane है लेकिन sigma 1s, sigma 2s में nodal plane नहीं था sigma 2pz में भी आपका नहीं था लेकिन जब pi 2p x और pi 2p y है तो nodal plane है तो bonding molecular orbital में nodal plane हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है लेकिन एंटी-bonding में देखो pi star लेखो sigma star देखो सब जगे nodal plane जो है pi star में तो आपका nodal plane आपके 2 है तो और तरफ आप देखो और अगर आप sigma star की बात करों तो एक nodal plane था था sigma star की बात करों तो एक nodal plane था pi star में दो nodal plane था इस आपके different molecular orbitals that we come across ब्रो कर लिया बच्चो यस और नो में आपको अब कुछ पॉइंट लिखाऊंगा about bonding molecular orbital जल दल दे लिख लो समझने का काम सब हो चुका है sigma pi जो भी है लिखो फर्स पॉइंट इस फॉइंट बाई constructive interference of electron waves constructive interference यानि की additive effect इस फॉइंट बाई constructive interference of electron waves इस फॉइंट बाई constructive interference of electron waves second it has lower energy and more stability compared to atomic orbitals सभी जगे अगर आप नजर मार के देखो sigma और पाई वाले यानि की बिना स्कार वाले bonding थे तो BMO पर नजर मार के देखो तो आपने हर्दम देखा कि in between the electron cloud in between the nuclei electron cloud बढ़ गया है अपका electron की density बढ़ गई है दूसरी तरफ का मोई है तो निको थर्ड it increases electron density in the region between the two nuclei diatomic polycule के two nuclei के बीच में electron density बढ़ाते है it increases the electron density in the region between the two nuclei in the region between two nuclei due to which stability increases due to which stability increases next point electron present in BMO leads to attraction leads to attraction hence more stability last point it may or may not have node or nodal plane may or may not have nodal plane सब पॉइंट अम निस्क्स कर चुके है next ABMO के बारे में लिखो anti-bonding molecular orbital सब हम जानते हैं बस लिखना है ABM लिखो it is found by destructive interference bracket miss subtractive effect destructive interference bracket miss subtractive effect of of electron waves of atomic orbitals next point it has more energy and less stability as compared to combining atomic orbital point just cross-bonding point just cross-bonding point just cross-bonding for ABMO in between the nuclei region may increase already after the destruction over there was a come over is may be to be small and paint up anti-bonding made the sandera the coops of the anti-bonding makes this section which is a beach of each electron and sick I have or nodal plane in the war the electron density in the region between two nuclei electron density in the region between two nuclei decreases which is responsible for less stability which is responsible for less stability of the electron bm o present the stability but after action but in ABMO method repulsion electron present in ABMO leads to increased repulsion sigma star ho ya pi star ho sab mein nodal plane jaroor tha last point electron present in ABMO leads to repulsion last it will always have node it will always have node anti-bonding molecular orbital mein nod jaroor tha chahi ho sigma star ho ya pi star ho you can see it easily ab me kuch atomic orbital molecular orbital atomic orbital atomic orbital pehle patsukhe ho molecular orbital abhi peh chukhe ho MMO theory atomic orbital pehle patsukhe ho atomic structure laser me un-donom me difference بتata batao yaha pere eki nucleosk influence me ho ta poora atomic orbital electron cloud to yeh monocentric ho gaya diatomic molecule hai toh doh nuclei me ho gaya polyatomic molecule hai toh poly centric atomic orbital monocentric hota hai molecule orbital poly centric very easy sab ko pata hai atomic orbital compression me molecular orbital jada stable hota hai region being leprone cloud is now attracted by more than one nuclei toh chakkar hota hai resonance me eek nuclei attract honne ki vajay kai nuclei attract ho ta hai aurol attraction bha jata hai hostility bha jati hai toh comparatively less stable but molecular orbital में comparatively more stable more stable inki josey potty hain was simple safe or unki safe coffee complex have you have seen a sorry see इसको कैसे रिपर्जेंट करते हैं इसको हम कैसे रिपर्जेंट करते हैं इसको कैसे रिपर्जेंट करते हैं यह वाले क्या हैं टिक वाले बी एमो और स्टार वाले क्या हैं एबी एमो है एंटिबॉलिल मॉलिक्या अल देट वी नौ इस तरह की कुश्चन बनते हैं उस तरह की कुश्चन हम उलड़ी कर चुके हैं लास्ट और थोड़ी मैं बोलूंगा बी टू और सी टू में कितने कितने सिग्मा बॉंड होते हैं और बॉंड ओडर क्या क्या होता है बताओ बी टू मॉलिक्यूल में और सी टू मॉलिक्यूल में बॉंड ओडर क्या क्या है वन है एन 2 है कितने पाइबोंड है वन पाइए जिरो सिग्मा है यहाँ पर डू पाइए है एंड जिरो सिग्मा ऐहाँ सेरां सरफ मोंची आपका एक सिग्मा होगा और बच्चे वह इंट पाई होंगे शिग्मा तो सब ने में बनना है ऐसा वी सब्सक्राइब करेंगे अमनों ज्यादा उसी को योज करते हैं अब मैं देखता हूं कुछ कुस्षिन आपको बताता हूं कि आपको बताना है कि हाईबरेड़ी और्बिडल और्बिडल नहीं और नोर्डल नौडल प्लेड़ी आपको दिखना है मैं पीडी ओअर्लैपिंग की बात करता हूं जिसकी मैंने बात नहीं की PD overlapping में अगर मैं constructive or destructive interference करूं तो what is the shape of hybrid orbital तो आप πई PD sideways कर लेता हूं और πई star PD दोनों की save साथ बताओगे मुझे PD और lapping करोगे हूं खुद से बनाओ और save भी बताओ take it at the question ये P हो गया ये D हो गया positive negative positive negative positive negative constructive interference हम लोग कर रहे हैं और sideways overlapping कर रहे हैं और constructive interference और sideways तो पाई बताओ ये इसके साथ और लैप कर जाएगा ये तो मिन दूर दूर जानबूज के दिखाएं में डारेक्टी और लैपिंग करके दिखा सकता था और और molecular orbital बनाने के लिए बोल सकता था यूजिंग दा टिप्शन ट्रिक्स देटाइड डिसकस्ट जो मेरें डिसकस्ट्शन में आटोमेटिकली यूज की हैं वो आपको इस्तिमाल करना हुआ तेल मी गाइस यहां पर कंस्ट्रक्टिव इंटर्फियरेंस दोनों न्यूक्लिय के बीच में इदर यहां पर एलेक्ट्रों क्लाउड बढ़ने वाला है बढ़ने वाला है लेकिन यहां पर एलेक्ट्रों क्लाउड इसका खिचके चला जाएगा तो इन लोब में एलेक्ट् लेकिन अब molecular orbital बनाएंगे जो मोलती है यहां पर अगर हम बात करें तो electron cloud बढ़ जाएगा विच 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 जैसे पीपी ओर लैपिंग में हुआ यहां तो electron cloud बढ़ गया आपको यहां तो electron cloud बढ़ गया आपको यहां विच इसके जार विलकुल स्मेत्रिक टाइप बना ना यह नोडल प्लेन होगे आपका क्या हो जाएगा पोजिटिव पोजिटिव नेगेटिव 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 एक बार लिखतो दो बार पोजिटिव पोजिटिव लिखने की जरूरत नहीं है अरे याँ साइन की चक्पर में ना पूरा लिखने यहाँ पर यह लोग था आपका नेगेटिव और यह लोग था आपका पोजिटिव यह दो नूक्लिया ही है तो इसमें एक नॉडल प्लेन हो गया पाई यह पाई पीडी हो गया मैं यहीं पर चेंज करूँ आप पाई स्टार पीडी आपको बनाना है मैं यहीं पर ओल्टरेशन कर देता हूँ देखो यहां में बॉंडिंग है फिर भी नॉडल प्लेन है आपकी नॉड है इस पार डिस्ट्रक्टिव इंटर्फेरेंस कर देते हैं तो इट विल वी साई ए माइनस साई भी तो आप साइन समझने के लिए आप उजेट कर दें फास्ट ली तो यह यह स्टार्टिंग से इसको प्लस रखें और इनको साइन को अपॉजिट कर लें यहां positive थो आप between से यहां plus कर लें और यहां negative और यहां positive अपने आप negative नगेटिव ओरलेपिंग हो गई में दोराइभ नीं अपने आप negative ओर लेपि हो गए अपने डिस्टाइब ईन्टरिए अपने आप साब साब इथे रहें अब यहां तो जहां और लेपी हो रही है माद्धो लेक्रों फाट जाएगा गुआ होगा इसका ईलेक्रोन क्लाउड जैसे डिस्टरेक्शन भाई में पाइस पी स्टार टूपी जग लो था आपका इधर भाग या इसका एलेक्रोन क्लाउड इन दोनों लोग में तो यहां तो दोनों युक्ले के बिच्चो बीच्टो नॉडल फ्रेन के बननी बननी होती है क्या सिचोईशन हो जाएगी यह इतर वाग जाएगा यह इदर वाग जाएगा जैसे पाइस टार में था और यह लोग में आ जैगा यह तिंगी यह लोग यहां तो नोडल प्लेन आनी ही तो नोडल प्लेन हो गयी यह HOगया Pope Cox स्टार, पेडी, ओंपुटन, दन बच्छो, काम ही आएगा आपको इस, आपको 20 एलेक्टरों तर कोई काम नियाने वाले, पेडी ओर लेपिंग और दीडी ओर लेपिंग आपको नो यूज, बट जस्त मैं आपको कुछना चाहे, अच्छे लेवल की कुछिंस में, तो ये इन मोल कर सकता, आपको बेसिक थोर्ट प्रसिस जन्रेट हो गई, तो यूज, तो यूज, तो यूज, आप बता दो तो, मैं डिरेक्ली, ओवरलेप सिस्थम दिखा देता हूँ, ये स्मेट्रिक बना लेना, मिल्कुल, पोजिटिव ओरलेपिंग करवा देते हैं, तो ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो गया और साइडवेज है, तो पाई तो बोलेंगे, बोलेंगे, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, बताओ इसका, सेप बताओ, ये पाई डेडी बन जाएगा और सेप तु यहाँ एलक्रव कलाउड बढ़नेवाला है, यहाँ बढ़ने वाला है, यहाँ बढ़नेवालेगा, तो इस दी उर्बितलखा, इन लोग में कम ओकिफे उधर चला जाएगा, इस दी और्बितलखा भी इसलोग शोपिफे शिका kommt अध्यों इधर तो इधर तो रिचो इधर तो इधर तो अधर तो जसे लिए कि दूसरे साइड वाले लोग में कम हो जाएगा एलेक्ट्रोन क्लाउड सेम वे इधर एलेक्ट्रोन क्लाउड बढ़ जाएगा यह आपका नोडल प्लेन हो गया ओपर क्या है को सिद्टी इवतलीव सेट यह और आपका यह पाइडी त्थाइड़ра क्रेंगी और यहां जाएंगी तो कि वीरेक्ट्रोन क्लाउड गुव्यार कीई सब्सक्राइट तो क्लाउड आफि सब्सक्रीय ग्यांगडी खिले ससे गइलागा united मुझाएगा बन गई दन बच्छो डन यह सर इस्ट्रक्टिव इंटर्फिरेंस की बात करूं तो यह नेगेटिव यह पोजिटिव पोजिटिव और नेगेटिव यह हो गया दिस्ट्रक्टिव इस बार एंटी बॉंडिंग बनेगा कोई बच्चा बना सकता है सेप और पाइस्टार पीडिग अभी तक तो आइडिया पढ़ गया होगा कैसे सेप ओफ पाइस्टार में बीचो बीच एक तो राम नाम का नोडल प्रेन होता ही होता है दोनों न्युक्लाई के बीचो बीच एलेक्ट्रों क्लाउड गाया बजाता है और दोना निशार आपस में खूब लड़ाई करते हैं अधिया है यहां प्लॉड बढ़ जाएगा यह टिंकी ओजा प्लॉड जाएगा यह टिंगी ओल मुद जाएगा इसमें पना ले ना या थोड़ा यह पोजिटिव था आपका यह पोजिटिव था यह नेगेटिव था यह क्या था पॉजिटिव था पॉजिटिव और नेगेटिव था पॉजिटिव था पॉजिटिव और नेगेटिव मुझे बताओ यह जिरेड है क्या देखा रहा हूं पूर नोडल प्लेंट इस बार मैं आप लोगों को सच मुस आइडिया हो गया नहीं हो गया कैसे एक कॉम्प्लेक्स से बनाते हैं नोड़े डाउन गईस इस बार में एस और पिकिया पूद एस पी और लेपिंग से मॉलेकुलर और बिटल कैसे बनाएंगा स्पी और लेपिंग से यह ऐसे और यह आपका पी है constructive interference करवा है tell me molecular orbital orbital यह तो मामला बढ़ जाएगा यह और यह लोग चुटको जाएगा यह नुकली है और यह नुकली है यहां तो मामला बढ़ जाएगा लेकिन यहां खिच जाएगा सिग्मा स्पी बन जाएगा एस तो पाई बनाएगा तो पाई मेने सो चाहिए अब मैं डिस्ट्रक्टिव इंटर्फिरेंस करवाता हो अब बताओ जरा पहला चटको दूसरा इसका तो इलेक्रों क्लाउड भाग जाएगा इस वाले का तो इदर और बीचो बीच तो एक नोडल प्लेन बनती ही है बीचो बीचो बीच तो एक नोडल प्लेन बना ही लो राम नाम की पहले ही बना लो चाहिए पाई स्टार में हतम निंती है यह इसका नुकलियस पर उसका इलेक्रों क्लाउड एस वाले का इसे भाग जाएगा इसका इदर से उदर सिफ्ट हो जाएगा यह पोजिटिव और यह नेकितिव वन नोडल प्लेन इसका इलेक्रों क्लाउड इदर था इसके स्मेंट्रिक लेके नहीं देगा कॉंप्लेक्स सेप में स्मेंट्रिक अड़ बढ़ा जाती जाएगा यह इदर से सब्सक्राइब तो सिक्मा एंड पाई स्टार क्या थे आपके अड़ा जाएगा तो सिक्मा एंड पाई स्टार क्या थे आपके अब देखो आप कही पर ना सिग्मा एंड पाई स्टार क्या थे आपके अब देखो आप कही पर ना सिग्मा वनस् सिग्मा स्टार करते श्ट्रा के के वनस् इसके जगह के के टूएस ऐसे ऐसे लिखे हुए मिल जाते हैं आपको इसके जगह पर यह एल हो गया ना एल के सेल तो एल सेल को कॉस्ट इस लोगों ने अब्जेक्शन किया जब मोर्टी पनी की बॉंडिंग में शिरफ वैलेंट सेल के इलेक्ट्रोन ही टूएस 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 टूए कुक है ऊपने टो वर ये जो के और के की ड़ीया सैंटर नतरangen है अग्त इसले इसलिए गभाने देखा कि इसलिए उसम के खेश और गार मनेदésus कि माध्य व्सक्त करो कि जो रफन्स यार, बोलना यह चाहता हूं, कि कुछ साइन्टिस्ट ने एमोटी बनी, तो एक पॉइंट का अब्जेक्शन किया, कि जो एमोटी के हिजाब से जो बोंडिक है, वो बोंडिक इस वैलेंट सेल फिनोमेना, तो वैलेंट सेल के जो एटोमिक और्विटल है, वो ही मोलिकुलर ऑर्विटल बनाएंगे, और मोलिकुलर ऑर्विटल से बोल्ड बनेगा, नमबर ऑफ बॉन्डिक और वन्टी बोल्डिक गोलिक ड्योड़ बाई टू लेकिन जो इनर सेल है, जैसे सेकेंड पिरेड लेकिन जो 1s वाले ओर्बिटल है वो एक्टोमिक और्बिटल फोम में रहेंगे वो इंटर्मिक्सिंग करके मॉलीकुलर ओर्बिटल नहीं बनाएंगे जो के सेल के है तो उनको ऐसे लिख देता है के के करके है ठीक है अगर 2S और 2S वो ऐल सेल के अल मतब अलीज इकलर टू अ को बहुत नहीं कह अगर अगर बैलें सेल थर्ड है तो फिर एल वाले भी नहीं जाएंगे तो उनको एल ही लिखेंगे उनको सिग्मा सिग्मा स्टार पाई पाई स्टार लिखने की जवड़त नहीं है तो यह नहीं लिखा रहता है यह वाला इसके जगह पर हम KK-1S यह KK-1S समझ गई यह थोटी चीज है ओटे मेजर चीज आपको कहीं मिलेंगी नहीं किसी कोचिंग मैट्रियल में कहीं पी ऐसा नहीं लिखा रहता है वेडियो प्रशन जग आपको कुछन नहीं बने इसके ऊपर कुछन भी किसी भूक मैं आयनको कि इंट तलना ओके दोस्तों यह हो गया आपका बीबी टी आमोटी आमोटी पूरी तरह आपकी घंदम हो गई हाँ होगो टू लिवो ट्रांजिशन इसको हम के के डैस वन ठीक है इसको के के डैस ऐसे भी दिख देते हैं के के डैस तू मतब तू एस ता है अब देखो हमो मतलब हाइस अब देखो हमो मतलब लोवस अनॉक्किपाइड कहीं पर भी जब हम कलर एक्स्प्लीन करते हैं कहीं पर भी जब हम कलर एक्स्प्लीन करते हैं तो एक एनरजी लेवल से दूसरे एनरजी लेवल में इलेक्पों का जब करवाते हैं हमो से लेकर लियो मोतल तो हमो लियुमो ट्रांजिस्टिशन कलर ओफ कंपाउंड केश्टी में कई तरीके से एक्स्प्रेम क्या जाता है अफ से लियुमो में जायेगा तो हमो मी लेक्पों ने लियुमो खानी पड़ा है तो हमो से लुमो में जब इलेक्पों इस और लियुमो आइज़िस्टिशन होगा तो जो radiation absorbed हुई वो visible part में होनी चाहिए तो ही जो complementary color होगा वो color of compound है जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले color wheel से color wheel अबने डिसक्स किया था कभी? Yes sir किया था क्या? Yes or No? Yes sir V-I-B-G-Y-O-R अगर किसी का violet color वाली radiation अगर किसी का वाइले था क्या था नहीं बोला हुआ नहीं बोला हुआ नहीं बोला हुआ किसी भी compound का सबसेंस का कलर जो radiation एबजोर्ब करता है एक energy level से दूसरे energy level में उसकी वजे से नहीं होता उस के अलावा जो एबजोर्ब नहीं होई जैसे solar radiation कि रही है उसमें तो विब्ग वाली सारी visible part के सारे spectrum का हिस्सा है सारी radiations है पेड की पतियों का कलर green होता है क्यों? क्योंकि पेड की पतिया red color वाली radiation absorb करती है अगर red और orange के बीच वाली radiation absorb की तो blue और green के बिल में greenish blue या blue screen type का कोई color रहेगा right तो complementary color of any compound color of any compound और किसी substance में जो compound है उस substance की अगर हम बात करें is due to is due to radiation absorb नहीं radiation जो de-excitation के टाइम पे एमेटेड है अब जो एमेटेड नहीं होती है आप लोग पढ़ चुके atomic structure 1 से 5 में जब करके electron गया तो आते टाइम 5 से वाल में भी आ सकता है 5-2, 5-3, 5-4, 5-4 आया तो फिर 4-2 वाली कई रेडियेशन मिल सकते हैं, तो यह एमेशन हो गया उसका, and second is, रेडियेशन जो एब्जोर्ब ही नहीं हुई, जो ट्रास्पेट हो गई या रिफ्लेक्ट होके आ गई वो अन एब्जोर्ब है, इनकी वज़े से हैं, एब्जोर्ब की वज़े से कलर नहीं होता है, अगर यह एब्जोर्ब्शन नहीं विजीबल पार्ट में नहीं हुआ, जैसे अल्ट्रा वाइलेट में है, विजिबल पार्ट का है हिसा है लेकिन अल्ट्रा वाईलेट तो अगर विजिबल पार्ट अल्ट्रा वाईलेट या ndra अल्डियám एक्सरेय शेए सब विफ तो उसका complementary color तो इस color wheel या monster wheel से कुछ है नहीं तो वो colored compound नहीं होगा वो compound colored compound नहीं होगा तो यहाँ homo-lumo transition जैसे F2, Cl2, Br2, I2 इन सब का color हम homo-lumo transition से यह light yellow color की gas होती है, light yellow color gas is there और इसका color तो बड़ा famous है, parrot green color, तोते जैसा green color gas होती है और B brown या फिर reddish brown बोल दीजिए, liquid होता है यह room temperature पे और iodine पत्थर होता है, violet color का होता है तो जैसे नीचे की तरफ जाते हैं तो आपका color जद जदा dark color होता चला जाता है इनका color हम homo-lumo transition से explain करते हैं, खर यह halogen family में 12 standard में आएका, एक question लिखने जीए O2 is paramagnetic in nature, write down question, O2 is paramagnetic in nature but it is colorless, सबको पता है O2 paramagnetic है, दो anti-bonding pi orbital में दो unpaid electron होते हैं, सब लोगों पता है, O2-1 में एक unpaid electron होगा, pi star में और O2-2 में dimagnetic है, zero unpaid electron होगे, अब लोग जाते हैं O2 is paramagnetic in nature but colorless, while F2 is dimagnetic in nature, F2 का electronic configuration लिखो, आप पता चल जाएगा dimagnetic है, VBT के लोगों साब तो dimagnetic है, dimagnetic in nature but it is light yellow in color, explain why O2 का electronic configuration अगर आप लिखते हो, तो पूरान मामला लिखते चले जाओ, sigma 1s, sigma star 1s, sigma 2s, sigma star 2s, sigma 2pz, फिर, π2px, π2py उसके बाद आएगा, π2 star 2px, π2 star 2py और उसके बाद sigma 2pz, पूरा लिख लेना Ramakhani, यहाँ पर होता है one electron और यहाँ पर होता है one electron, आप लोग जानते हैं O2 में, यह आपका होमो हो गया, मैंने पहले वाले नहीं लिखे, मैंने काम-काम के लिखे हैं, होमो और लिखे, इन दोनों के बीच में जो energy gap है, वो काफी जादा होता है, इसलिए ultraviolet radiation absorb परता है, क्योंकि वो ज्यादा energetic है, विजीबल से ज्यादा energy gap है, तो ज्यादा energy वाली radiation, ultraviolet radiation absorb, एफटू इसमें 16 electron, तो इसमें 18 electron, सारी रामपानी ऐसे ही लिख लेना, पाई स्टार टू पी एक्स, पाई स्टार टू पी य जो जैड एक्सिस को, हमने इंटर नुपलेर एक्सिस लेकर चले थे वो ही है, तो पी एक्स पी वाई पाई बना रहे है, पाई और पाई स्टार, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, तो सिक्मा टू पी जैड, सोला की बजाए, यह सोला तो यहाँ तक हो गए, सत्रा, सत्रा एन अठारा हो जाएगा, ठीक है, वन एन वन, यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो इलेक्ट्रोन और बढ़ाने हैं, और दो लोग हम सेम स्टाइल से लगते हैं, तो इसमें सारे एलेक्ट्रोन पेरड हैं, तो यह तो ही यह पार मैगनेटिक तो है ही, लेकिन जो एनरजी गेप हैं, यहाँ से यहा तक, जो एनरजी गेप है, यलो खनाओ आधि मेटिक गेटिटर, सुछ कि ऑन व्लडेशन एकिट्व जोडर होनी चाहिए, तो क्रेडियेशन सार्थ तो इसलिए फाइनल कलर उसका यल्लोय बढ़ार हो जाता है आर ये अबर टो लेशन गाइस सरे इबर उपर वाला बता दो देखो भाई यहां पर होमो यह हो गया लुमो यह हो गया यहां पर भी होमो यह हो गया हम मतलब जिसमें इलेक्ट्रोन हो ल्यूमो मतलब जो खाली पड़ा हो इलेक्ट्रोनीक कोंफिकरेशन लिख लो होमो से लिमो में इलेक्ट्रोन जम करेगा अगर वीजिबल पार्ट में रेडियेशन एब्जोर गोई तो उस नहीं होता वो कंपाउंड कलरलेस हो जाता है यहां पर यहां पर oxygen कलरलेस है क्योंकि इसका एणरजी गप में अल्ट्रोने डेशन एब्जोर में तो इसका कलर नहीं होता लेकिन एफ़टू में जो एणरजीगाप कम है उसमें वोईलेट इंडीको कलर वाली रेडियेशन एब्जोर्ब करता है जो वीजिबल पार का हिस यार्ष किस एंधाट एनरजी एक रिक्वा एन इल्टा एम्योंड वालेट रिशन तो कलर लेस् अग्रिके एफ टू में इस बिलॉँंट वीजिबल पाइट लिएशन विल्टा वेलेट रिएशन इसका कॉंपलीमेटरी कलर आपको यलू हो गया तो थीक है तर क्लास कब तक है वेट फोर टू त्री मिनिट्स इसको हमने कतम कर दिया क्या हुआ नहीं हम लोग जादा करेंगे एक कुशन लिखलो नाइट्रोजन नाइट्रोजन बोन लेंथ is smaller in N2 in comparison of N2 पोजिटिव ठीक है N2 में जो N1 बोन लेंथ है वो N2 पोजिटिव भी N1 बोन लेंथ से छोटी है बट nitrogen oxygen जो bond length है वो NO में बड़ी है और NO positive में छोटी है explain why bond order निकालो गए तो higher the bond order, lesser the bond length आसा नहीं से आप पता सकते हैं, तो PDFC से bond order निकालो चटमंगनी पट प्या, do it fast do it fast सब्सक्राइब काफी डिटेल में किये एम अधिरी बहुत इंपोर्डेंट थी इसलिए हम लोगों ने बहुत टाइम लिया है मुद्धिरी आप उससे बहुत आसानी से कर पाओ गया मैं तरी कि सब्सक्राइब करने के इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिगरेशन लिखा था और एफ्टू और एटू के लिए और एंटूर उससे पहले वालों के लिए अलग इस वो धियान तके अपकाम हो जाएगा इसका बॉन्डर बता हो यार थ्री होता है इसका कितना होता है तो पॉईंट फाइफ होता है तो स्मोलर दर दो दर हाईए दबोन नेफ होगे एक्स्पी एंडो का बॉन्डर बताह जबती सही 2.5 NO positive ka 3 higher the bond order lesser the bond length explain I think you understood it N2 or NO N2 and NO में एक लेक्ट्रोन का फर्क है 14 लेक्ट्रोन एं 15 लेक्ट्रोन N2 वाला ही electronic configuration इसके लिए होता है N2 के लिए जैसे मैं BN की बात करूँ N2 का भी है B2 का भी होई है तो BN का N2 B2 वाला कोई भी ले दो N2 का जो electronic configuration है वही N2 का है स्धिकोर नहीं सी को स्टार उनना सिक मरे सिकमा स्टार बने इस सिमा स्टार 2 र seguThat's उसके बाद था हमारा πाई 2प अग्स का invece पाई 2प नहीं सिग्मा ट्यक्स पी यइड और बाध वे पाई स्टार वाले तो टूपी वाले तो ऊपर योपे यो To तो मैं आपसे इन दो इसके रिगार्डिंग एक छोटा सा कुछिशन पूछों देन दिर इस लास्ट कुछिशन फॉर एक 1.5 वार्स हमारे हो गये हैं थोड़ा ब्रेक लेंगे हैं आप लोग एंट्टू से अर्जी लगी वह एवन है लेकिन एन ओ से जब एन ओ पॉजिटिव बनाया तो जो आएनाइज करने के लिए एनर्जी लगी है वह एक वह which is correct out of four options is not Eunice which is the most important thing that we have to do we are gonna take a step we are gonna take a step to give you a little bit and we have to do that depending the problem we are gonna take a step so that we are gonna take a step वोन ताम दिढ अमलोगो ने वोगोवा एंटू का यार होमो क्या होता है बताओ जल्दी से सिग्मा वन है सिग्मा स्टार वन है सिग्मा टू है सिग्मा स्टार टू एस कि आठ एलेक्रोन हो गय पाई टू पी एक्स पाई टू पीवाइज में मिलाकर डीजनरेट थे वारह हो गये सिग्मा टू लेक्टरोन थे यह तो होमो हो गया इसमें तो पंदनाः एलेक्ट्रोन है इसका हॉमो क्या हो गया एंड़मू क्या हो गया एंड़ुका तो यह हो गया है इसका होसतана उसके बाद आथा 5 स्टार 2पी1 पाइलेक्ट्रून में एक लेक्ट्रोन इधर जायेगा तो इसका होतन तो इलेक्टरोन निकालेंगे तो सबसे पहले itu से निकालेंगे यहां ब्वंडिंग साने यहां पर इलेक्ट्रोन ट्रिमूर्ड single जो एंटिव ओनलिक्द अर्म की अग्र Spa facilitate the dapatथ कर् 싸 bạn निकालने में एंटी वादिंग से बोला स्वार वाला स्टेबल होता है वो थोड़ी संब्ध अध्या निकाले काला ज्यादा RIS करचों एक एटी त्यांटिंग वोधिन प़रसिरे लेघगा जैदा let us stop here thank you very much not only a class not only a show yes sir I am a carry me I'm not sorry discussion कर चुके हैं अभी अब हमारा कुछ स्पेशल टाइप ऑफ बंडिंग पची है एक बैक बोल्डिक है फिर हम बना बोल्डिंग ताउ बोल्डिंग देखेंगे डिफरेंट टाइप ओफ यह भी आपकी शेरिंग ओफ एलेक्टोन पर ही है बैक बोल्डिंग बैक बोल्डिंग क्या होता है बच्चों कोडिनेट बोल्ड ही होता है इसे एक बोल्डिंग कोडिनेट बोल्ड होता है और बैक बोल्ड पाई बđंड पीवता है इसे नस 3 अगर हैस पॉजिटिव के साथ कोडिनेट बोल्ड बनाती है तो यह सिग्मा कोडिनेट का था कि लेकिन कारवन और उक्सिजन ये दोनों येकरॉन बैक बोंड में चली जाते हैं तो ये कोडिनेट मॉन है लेकिन आइप ऑब लोग तो कोडिनेट वून पाई-बोन बाइब भी ओजा क्वाद्व जड़ता है, और कोडिनेट मॉन्स सिग्मा अब्सक्राइब तो backbound हर्दम πयोन होता है backbond हर्दम coordinate bond होता है तो सब्सक्राइल जीज लिकूं Backboard is coordinate bond Backboard is coordinate bond and it is π constraint यह एक साथ लिखे तो पाई कोडिनेट कोवलेंट वोन पाई कोडिनेट कोवलेंट पाई कोडिनेट कोवलेंट पाई कोडिनेट कोवलेंट कोडिनेट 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 एक सिंपल कोडिनेट कोवलेट बोन हम डेटिव बोन भी बोलते दूने डॉनर से एक्सेप्टर में लेक्रों दे दिया जाता है और सिक्मा बोलता है और दूसरा कोडिनेट बोन बैक बोन होता है जिसमें डॉनर से एक्सेप्टर के बीच में पहले से एक सिक्मा पॉन्ट तो होगा ही होगा और यह एड़ोन बोन होगा पाइब यह जो पाइब बोन है इस बैक बोन यह आपका पी पाई पी पाई भी हो सकता है जब सेकिंड पीरेड सेकिंड पीरेड के पीच में कोडिनेट बोन होगा पी पाई दी पाई भी हो सकता है लिकिंड तीसना एक पाई बोन था दी पाई दी पाई दी पाई दी पाई कभी भी बैक बोन के रूप में काम नहीं करता है तरह दी पाई दीप आइब मॉण दीपाई मों इस नेवर बैक स्टिकिंड आप इप अब वाटर्ड दुचंटीशन फोडिनेट ओंग तो भी बैक मॉंटया बैक मॉंट की फोल तक इम्म्लाकर क्या कंडिशन देखने हैं ? जो कोडिनेटम बोंड की कर्डिशन थी वो बैक बोल्ड की कंडिशन है देखो कंडिशन्स for back बोल्डिंग के तरे मर पसला पेज निफाल दो कंडिशन्स for backbonding कोडिनेट पॉल्ट कि क्या कंदिशन थी डॉनर एंटम के पास at least एक लॉन पेर होना चाहिए और एक्सेटर एंटम के पास एक एक वेकर्ट अर्बिटल होना चाहिए वो बैक मुट की भी है same condition is there for back one first donor must have at least one known pair and acceptor atom k pass must have at least one vacant orbital we open the conditions for backholding a donor atom and acceptor atom यह भी second period से हैं यह भी second period से हैं चलेगा आपका दोनों पीपी ओवरलैपिंग कर लेंगे तो बैक मुट होगा वो कौन सा पाइबन होगा इपाइप डॉनर सेकंड पीरियड से हो एक्सेप्टर थर्ड पीरियड से हो तो भी चलेगा इस केसे क्समें जो थर्ड पीरियड वाला होगा वो पी और सेकंड पीड़ियर वाला को पी अव्लेबल कर वाएगा लेकिन थर्ड वाला PB अवलेबल करवा सकता है और dB अवलेबल करवा सकता है तो इसमें 2nd period का purebital यह 3rd period का purebital फी-पाइ पी-पाइ 2nd period का purebital लेकिन 3rd period वाले का दी गुर्फिटल नेकिन डोनर भी थर्ट पीड़ का हो और एक्सेप्टर भी थर्ट पीड़ का हो नौट एक्सेप्टिब और इससे हाईयर पीड़ सो नौट एक्सेप्टिब दोनर और एक्सेप्टर सेकेंड और थर्ट पीड़ के ही हैं डोनर एक्सेप्टर पीड़ का रग्जा है यह केसी सब्सक्राइब दोनर एक्सेप्टर की फोब में आपको फ्लोरीन और आपक्सेशन नाइट्रोचन जातर सेकेंड पीड़ के एलिमेंट दोनर की पौंग में आपको बहुत कॉमनली दिखाएंड एक्सेप्टर के लिए अगर मैं बात करूं तो आपके सेकंड पीरियर्ड थर्ड पीरियर्ड के आपको शिलिकोन मिल जाएगा बोरोन मिल जाएगा अधि एलिमिनियम मिल जाएगा लोरिन मिल जाएगा लोरीट मिल जाएगा जाएगा अधि एक्सेप्टर के वाइल सेंग बैक्वांडिंग वो हम देख वह के लिए बेक बोन्टिंग इंग से किस किस पेरामेटर के ऊपर परक्ट बढ़ेगा कि वह अग्जाम्पल लेंगे तो किलियर होगा पर फेले नोड़ डाॉं कर लेते हैं या पहले एक्जाम्पल ले ले लिए ले ठीटेनग लिए तो नोड़ डाय बेंगे सब्सक्राइब करने ऐसे नारजी सेब तरच क्या सेंटले टम उने वाले बन एंगे विपग पड़ेगा क्या बोन लेंग के ओपर फ्रक पड़ेगा या टैर दिडिंट सी टू पॉलिमराइगा नहीं पड़ेगा लेट इसी फस्त लेको फैसे रिटों अप्सेंटल एकम में और मेंनों चेंज्ज फरक पड़ भी सकता है या नहीं भी पड़ सकता है दोनों तरह की एक्जामपल हमें मिलेगे है इसे ब्रब्र इसे रिटों में और में और नौटी है निभे ओर नहीं होती तो और होगी तो दूनों की समें अलगलग हैविडाज़ाइशन हो सकती है और से अलगलग हैविडाइशन हुई तो बाइंगल दो चेंज होने वाला है तो लिखो bond angle may or may not change bond angle may or may not change हम बात करते हैं bond length bond energy और bond strength बोल दो जितनी ज्यादा पॉर्ड लेंद उतनी ही कम बोल एनर्जी लाइक डैट सिम्लर एंटम्स के बीच में हाई यह जरूर चेंज होती है बिना बैक बोंडिंग के और बैक पॉंडिंग के दो के स्लें तो आपका बोल एनर्जी और बोल जाएगी और बोल लेट घड़ जाएगा क्योंकि एक्स्टा बोल बनने से बोल स्टों हो जाता है तो लिखो दू टू बैक बोल बोल एनर्जी बोल स्टेंट एक यमरें लिखेस्क हो 6 थे ची अबोल लेंगे Su 02 एक और बोलने 2-2 बैक बोलने जिए प्रॉम्ला झाजी करेंगे और बोल अस्ट्रेंगे इस प्ररभ्यट गोल्लैंगely खोटीilik तो जो एलेक्रोन बेक्वार्ड जाने की टैनेंशी कम रखेंगे। कि अग्रशन होने के चांशे समगे को एज फिंट एज स्ट्रेंट फोप बैक पॉर्ड इंक्रेजिस पिलंच इस तरफ गवंडिंगे इंक्रेजिस तो बैकमोंड बन गया तो ओंट आप गई तो भी इस टोसे के साथ पोलीबराइज ऑक डूसे मलीकिल के साथ साथ स्टेंग जाने की स्टेंट इस टैंड वंडी से टॉफ़ॉफिदे इफो देंटि वर्ट इवर ऑकोलीमर डिप टेंदेंसी टू फॉम डाइमर और पॉलीमर डिकलिजिस अब हम देखते हैं पैकपोर्ड पाइबॉंड यह ज्यादा कुछ इसके बारे में सोचना नहीं है मैं बात करता हूं कि भी एप नहीं है कि SP2 है कोई भी बच्चा देख सकता है तीन वेलेंस लेक्ट्रों तीन मोनो वेलेंट चार जीरो डिवाइड बाइटू तो सेंटल एटम की हैविडाइशन हो भी SP2 तीन फ्लोरीन है बोरोन SP2 है ट्राइगोनल प्लेणर चुमेट्री है बोरोन SP2 है तो एक पी और्बिटल च्छे एलेक्ट्रों तीन एलेक्ट्रों होते है बोरोन के पास तीन यूज होगे तीन बोर्ड में तो जो एक प्योर पी और्बिटल होगा वह SP2 वाले ट्राइगोनल प्लेणर से प्रपेंडिकुलर होता है और वह खाली है यहां पर क्योंकि तीन तो यूज होगे पांट बनाने में तो यूज होगे एक प्योर अटोमिक और्बिटल पी और्बिटल बच गया इस्पी टूब में दो गये हैं प्योर्बिटल है यूज है प्योर्पी और्बिटल लेकित इसकी अगर मैं बात कुरों तो फ्लॉरियर के पास साथ एलेक्रों होते हैं एक यूज हो गया तो छे बचे और उसे तीन लॉन पेर बचे इसके उपर देखो मैंने बोला कि यह तो нरजी लेक्रों लौंपर पाइबवों जो भी है इनको जब भी दी-डि-लौकलाइज होने का मुकामिलता मिलता है धुमने का मोगा मिलता है दूसरे न्यूबहण है तो वो रिटेट्रों वाइनेचर नॉटी इलेक्त्रों है वो जरूर जाएंगे वो नहीं रुखने वागत प्रवाइड देगेट अपॉर्चुनेटी इन लाइट तो यहां पर और उसके लिए आपको प्योर पी ओर्विटल में इसके लॉन पेर को लेकर आना परेगा तो एक लॉन पेर इसके प्योर पी ओर्विटल अब दौनों पी ओर्विटल ओवरलैप है यह ऐसे ओर लैपिंग है दौनों की अच्छे से बना लोगा दौनों के ओर्लैपिंग यह इसका भी टूपी ओर्विटल है गौरॉन भी सथे पीरियर्ड ता है तो यह और विटल इसके साथ शेरिंग कर लेगा ओर्रापिंग करके विबीटी बहुती है कि आर्पिंग करते हैं एक और्विटल खा को गडिए तरह की बैकवंदींस के साथ इलेक्मोंड नहीं सकता एक इसके साथ इलेक्ट्रोन फ्लोरीन नहीं ले सकता फील फ्लोरीन से यूढ सकता अग चौन हां ऑपник के सबना रह alma इसको नारा होगा फिशाथ न वैकुरीन के साथ बोरोन बैख दोड़ा घ्रिकьskarta जाएंगे पॉली एक्स्कुलिशन प्रिंसिकल तो फेल हो जाएगा ऐसा नहीं करना हमें ठीक है जब इसका पी ओर्बिटल इसके पी और्बिटल के साथ और लेप करेगा तो इधर से बैकॉंडिंग होगी तो एक ताइम एक बैकमों तो तीनों फ्लोरीन के साथ बैकमों बना सकता है तो बी एफ यह तो मैंने ओर्बिटल के साथ बताया जब इदर के पूंड है तो एक रिजुनिक स्ट्चर यहां ऐसे भी दिखा सकते है विशी चीज पाव पॉजिटिव नेगेटिव की तरहें तो लाइट इस तेम चीज दूसरा अगर हम बात करें हिदर दूसरे फ्लोरीन के साथ डबल वांड ट्रेक्टर आ गया बैक्वांटिंग कुछ भी दिख्वाइजेशन अफ लॉंपियर को नेभरी एंट उसी दिछलेशन को रेजोरेंस वी बनाएं तो तीसरा वाला फ्लोरीन जो है उसके साथ आप बैक्वांट लिखा दो तो एटे टाइम एक के साथ नहींगा तो रेजोरेंस आप्रिड क्या हो गया गोरों है तीन पॉबलेंट बोल तो आपके बिल्कुल सही है यहां बोल्ड और सिंगल बोल्ड डॉण तो आप बात करोगे कि बोल्ड ओडर वन ओर टू के बीच में आएगा ने पर वन एपर तो पार्टल डॉण यहां पर भी सेम बोल्ड राएगा क्योंकि इन तीन इस ट्रॉण इसे एक तो यह ओरिजिनल इस ट्रॉण इस तो तीन में से दो में सिंगल गॉलेंट यह सभी में ऐसा ही है जब देखो यह कोडिनेट मोंड होगा तो हम बोरोन पर नेगेटिव और फ्लोरीन पर पोजटीव दिखा सकते हैं तो तीनों फ्लोरीन पर रेजल्टिंग चार्ज प्लस वन जीरू जीरू करके एवरेज और इधर डिल नेगेटिव है यह एक्षुल मोलेकुल इस रिपर्जेंटेट वाई रेजनेल्स साइड रेजनेल्स हाइड में यहां पार्शियल डबल मोर्ड करेक्टर है तो बी एफ त्री का जो आपने स्क्रक्शन बनाया था वहा लोग बात करेंगे कि एक्ष्परिमेंटल वेल्यों बोल्न लां तो फिएफ बोल्ड इन वी एक्सक्रक्शन वेल्यों ओओ धिद ग्योंकि एक्षाल में बउन जोटी कियो है क्योंकि बैक कुंडिक्ट ने शी टैसक्तिंग है आओ लिखू छे मम करणेंगे चलुटिएमों ना सकते हैं तो लिखो experimentally determined bf bone length in bf3 experimentally determined bf bone length in bf3 experimentally determined bf bone length in bf3 is smaller than the theoretical bond length smaller than its theoretical value theoretical bond theoretical bf bond explain explain इन भी तूपी इसका भी टूपी तो ये क्या हो गया? पीपाई पीपाई बेक बोंडिंग है पीपाई या टूपीपाई टूपीपाई बेक बोंडिंग है जटी गोनो थो या पीपाई पीपाई तो क्योंदी फ्लोरी रोरों दोनों ही सेकिंड पीडिड के अलिमेंट है तो पीपाई पीपाई ही हो सकती है next question compare bond length compare bond length compare BF bond length in BF3 and BF4 negative BF3 में bond length L1 1 BF4 में bond length L2 L1, L2 में कौन बड़ा कौन चोटा और क्यों क्यों बड़ा कौन चोटा और क्यों BF3 and BF4 negative में which has longer bond length which has longer bond length च inmड़र य़ ओो कि अ यह अग्या कि आए यह अग्या अग्या है यह अग्या कि अग्या आधा वं अग्या वेक्वादाव च्छो इंपर्टेंट टोपिक है यह बैंक बंडिंग हुब काम आते रहीं हो इंट्रेस्टिंग इससे नाठ अड़र है कि maτο of the अर्य एक फ्री में तो मिन उखले बना लो कि आप अब olması आई की जो सुक्य करेंधे सब्तभाइर प्लिको एक दो को्षाड पॉर्दे समस्तिटरिंग और यसी विल्डिफधी सब्सक्राइब यह है आप पहले बना चुके हो एस्पी 3 एबड़ाइस बोरों यह कलिकुलेट कर लो स्टैरिक नमबर क्या है थ्री प्लस मोनोवेलेंट चार माइनस बन चार्स वो डिवाइड वाइड वाइड पोर हो के स्पी 3 एदर और इधर एस्पी टूर आप चाहे ओरोल चार्स सेंटर जो इसके इसके यह तो बोरों के पास एक भी पी और विडल खाली नहीं है 4 पी तिन्यों फी ओर्विटल सब्सक्राइब चले गए और दी तो होते नहीं है इसके पास नों पेर तो है तो एक के पास नों पेर होने चाहिए वन और मॉर्दें वन और दूसरे के पास वेकेंट और विटल होने चाहिए लेकिन यहां पर वेकेंट और विटल तो है वोरों के पास वोरों के पास नोंपेर भी है तो यहां पैक पॉंडिंग है इसलिए हैं रेजरेंस होगा और रेजरेंस हाइबरेट में पार्शियल डबल बोन करेक्टर आ जाएगा यहां भी एफ का बॉंड ओडर ग्रेटर देन बाद है वानोट रूट के भीच में यहां पर ऑर्फिक्ट्टी वन ही है जाइब दबॉंड ओडर लेस्टर दबॉन लेंथ तो इसकी बॉंड फोटी होगी और इसकी बॉंड लेंथ बड़ी होगी टोड वील और बैस बैक बंदिंगे रोल करो आपका काम हो जाएगा क्या बोल रहे हो क्या बोल रहे हो स्टैरीक नंबर से लवन लटु का क्या मतलब स्टैरीक नंबर से लवन लटु का क्या मतलब इता रहे हो आपिदा इन दिस केस बोलो स्टैरीक नंबर आप उत नहीं सोच रहे हो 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 क् आरबर में अमने बोला था स्टी वाला कारवन एसकी टू वाला एस्टी वाला कारवन इसकी गैस डवल कोर वालड ऑलड कार baN स्पीं टोर सिंगल क्राइब एस वीत्री पर देट है इस थे नहीं जो आस्टिरिक न्मबर घ्रिक नورग टूरीया है स्टिरिक नंबर को यह श्योत्त अश्य है बाकि यहां पर कुर्स है उसको छोड़ दो आप दूदर की में बाहुत नहीं करने होता है यहां SP और्बिटल छोटा होता है वो और लेप करेगा तो छोटी पॉंट लेंज से सब्सक्राइब बड़ा होता है अब इसके बारे में तो नहीं सोच रहे हो इसके बारे में सोच रहे हो तो भी वही बात निकलती है यह SP2 है और यह SP3 है SP2 छोटा SP3 बड़ा तो बॉंटर की पिछोटी आईगी बट रेजोनेल स्कॉंगर इफेक्ट होता है है अच्छा मुझे एक चीज़ मताओ इदर यह सिरफ भी तो भी एक सो भी सेंगल था जब बैक पॉंटिंग नहीं मान रहे थी ठीक है और ट्राइगनल प्लेन अर्जिम जब बैक बोर्डिंग मान ली तो भी तीनों बोर्ड इक्मेंट है तो 120 पे ही होगे और अभी भी ट्राइगनल प्लेनर इंट जिमेट्री होगी सेफ होगी तो यहां पर बोर्ड एंगल चेंग नहीं हुआ ना हैविडाइशन स्टेड चेंग हुए बैक बोर्ड तो पाई यहां पर बोर्ड एंगल और हैव डैसल स्टेट इस एक्शांपल में चेंच नहीं हुए इस एक्शांपल में चेंच नहीं हुए ना नौर्ट चैंच तो मैने बूला व्हे नौर्ट चेंच लेकिन बॉलने तो जोगे ना गट ज़ी बॉड एनरजी तो पड़ गई बॉर्ट श्रीजिट दो पर नीस नोब अगे तैंड जिब लेंट से नोब दो पर गई वह एख्यंट आपड से पर दो डबींड की बॉ है तो 2p 2p orbital overlap करेंगा 1 second period का है और दूसरा third period का है एक second period का है और दूसरा fourth period का है एक second period का है and 2P, 3P overlapping, 2P, 4P overlapping, 2P 5P overlapping 2P, 2P overlapping, 2P, 3P overlapping तो बताओ, सब स्थे चादा electron cloud पूरा इधर से इधर घूम रहा है यह और लेप कर लेना थोड़ा समया इधर से इधर electron cloud वही दो electron घूम रहे हैं अगर इसको यह देना है तो यहाँ पे overlapping का तो बहुत कम पर्सेंटेज और और बिटल आया और बिटल का भूक्तम रेजन ओर लेप किया पर्सेंटेज और पर्सेंटेज और पर्सेंटेज की ट्रब में सोचेंगा यहाँ पे तो अरिया का सिग्निफिकेंट परसेंटेज हो रहा यहां पे इतना बड़ा पी और विट असका क्या टिंगी सा हो रहा है तो आपि परसेंटेज और ओर विटल और लेप्ट इस वरी लेस दो जो इक होता है उसमें जैसे मैं बी एफ्टी की बात करूं ब्रोन फ्लॉरीं दोनों थिए याँ पे अगर प्जिश फेटि बात रहों तो बोर्ओं सेकंड फिरेट का ये थर्डी रिएपा जाएगी वी वी रार्थ्री वेखूंडिंग की अब मैं आप से बहुत अच्छा कुष्चन कुछता हुआ है कौन अच्छा लिविस है सिट जो अच्छा इलेक्ट्रॉन पेर एक्सेप्ट करेगा घुद से एक्सेप्ट नहीं करना होता वैक मौन्टिंग में तो उस मोलेक्वल के अंदर ही एक एक अट्रीए अप्रिया भी अप्रिया अप्रियू लेकिन लिविस हैसेड होता है जो किसी दूसरे पार्टी से इलेक्ट्रॉन पेर जादा जादा इस जाद लेग इस्टना अब मैं आपसे एक बहुत अच्छा और बहुती कॉमन कुश्चन तो इतनी बात पुछा जाएगा बहुत बार हर जगे मिलेगा हर सोट मिलेगा एकुश्चन लिखो कंपेर असर एक से ए्च एंब खानल ठाइट कॉम्पेर अच्छन हाद, टा मिलेगा बढ़ क्वेर, एक रिख बन लिख इसेश्चन अध। लेलेगा बरोन हालीजि अच्छ एंध। ताइग तिखला प्राइट वादूर शेकर थे वादूराइट विपनारा प्रेट। प्रता वो, वेरिंग कोश्च्च्छे गें. सारे बोरोन के हलाइट्स विस संस्ते अच्छा गिविस Acid कौन सा है? This is the best Lewis Acid अब यह बैक बोल्डिंग तो सबसे अच्छी किसमें बताओ बैक बोल्डिंग सबसे अच्छी किसमें पीफ तरी बोरोन के पास सब जगे एक खाली और्विटल है लेकिन जैसे ही वो किसी दूसरे से इलेक्ट्रों लेगा तो वो लिविश एसिड कहला पाए कितने लोगों को लगता है लिविश एसिड करेक्टर यह सही कितने लोगों को लगता है सबसे स्ट्रोंग लिविश एसिड बी आई थी बताओ यह यह उपर वाला कितने लोगों को लगता है अच्छा लिविश है अब मुझे चीज बताओ लिविश एसिड होता है जो किसी दूसरे मॉलीक्यूल आयन या एटम से इलेक्रों पेर ले जितनी ज्यादा जरूर्थ होगी उसको तो उतना ही अच्छा लिविश एसिड होगा होता है लेने इलेक्रों पेर लेने की टेंटेंसी होगा कि मालीजिए आपको 10 HC10 अब की जरूर्थ हैं कि आपको 1 लÁक मिल Sales hours to 9 लाकषी है अगर आपको नह जाते हैं तो बहुत कि ऑ कम हो चैने बी एफ थ्री में बहुत इफेक्टिव बैकपॉंडिंग है फ्लॉरीन अच्छे से अपनी रेक्टोंग देता है उसको टूपी-टूपी और लैपिंग की मज़े से तो उसको नो लाख मिल गए एक लाख ही चाहिए बहर से लेकिन बी-सी एल-3,BBR-3 और बी-आई-3 में अगर फ्लॉरीन नो लाख दिये तो फ्लॉरीन ने साथ लाख दिये तो ब्रॉमिन ने पांच लाख दिये तो आयोडिन ने एक या दो लाख ही दिये तुछ कि अग्जाम्पल ले रहा हूं तो जब ब्रॉमिन ने एक लाख दिये तो नो लाख ची बोरोन को बहर से और ब्रॉमिन ने साथ लाख दिये तो बहर से तिन लाख ची होगा तो सब ज़्यादा भार से किसको चाहिए नहीं तो बी-आई-3 को तो दूसरे से इलेक्टों पेर लेने की टेंदेंसी सम्झादा किस की होगी विए-3 की होगी वेरी कॉमन कुछ्छन होग यूंदस्ट्रॉट आर वेगल टो इंट्सेंग यही रजयरी से इस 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 को बहुरों है डाइट इस का लीज उसलिक्तर एशनी प्रहम रिजरंट से श्पीन करते बेंबर बांदिंग इस देलोकलाइशन ओपनेशन फिलोपनेशन वाई पार दिलोपलाइच अगलाइच पर अटे is one case of resonance बहुत सारे केसे होते हैं रेजरेंस में दन पर पैक पाइब होता है वीक बोर्ड होता है उससे अच्छा लेकिन किसी दूसरी पार्टी से बोर्ड बनेगा तो सिग्मा बनेगा जब लिविस हैस्टेड होगा तो किसी दूसरे एक अच्छा डेगा तो पहला ही बनेगा किसी दूसरे के साथ तो तो वह सिग्मा बोंड होगा बन बैक मॉंड इस वाइब होगा तो बैक मॉंड में भी कोडिनेट मोर्ड बनता है और लिवेस थिर्पेज लेक्टों मेरा एक च्छोटा सा कुस्चन देखों बी एफ ट्री एन अमोनियम अधेक बन जाता है दोनों मोली को लेड़ों के इक सिंगल अड़क्त बना लेते हैं जो मने लिखा इसको फोड़ा एक्सपेंट करके में लिखा है इस गिवन इन चार्ट इस वेल इसके पास 6 एलेक्ट्रोन खाली और्बिटल है इसके पास 8 एलेक्ट्रोन एक लॉन पेर है तो इसको दान कर देगा तो यह बैक्बॉन तो हुआ नहीं दो अलग-अलग मोली कुल है यह लिविस बेस हो गया अदेने वाला और यह लिविस हैसेड हो गया अलग-अलग पार्टी है इस तरह यह कोडिनेट कोवलेंट बॉंट यह अधिनेट कोवलेंट कोवलेंट क्या हुआ है कुछ नहीं सुछ बी अफ्री में तो बैक्बोंडिंग पॉसिबल आवे विलिया था अब कुछिशन यह बीएफ्री में जब बैक्बोंडिंग पॉसिबले अब घर में इसको बोरों का ओके पासली कंप्लीट हो जाता है आप निट्रोजंट से लुसरे से अविसंतग्स नरवी काम होसा रहा है विदें मोली कौम एटन कॉश्टन if backbonding is possible in BF3 backbonding is possible in BF3 then why BF3 combines with ammonia कि भाई BF3 तो इसी तरह ही बोल्ड बना लेगा यार फ्लोरीन की साथ तो किसी तूसरे से क्यों ले रहा है एलेक्टोन अमोनियस क्यों लेक्टा है कि यहां पर सिग्मा बन रहा है और यहां पर फाइब बन रहा है सिपा मोर्ड इस फॉंगर दैन वाइब तो जादा स्टोंगर बोंड़ा स्टेबिटी की इसाब से यह प्रिफर करता है भी अफ्री वैक्वर्टिक उसमें होती होती है बर्ट देश सिग्मा ओन मौस्टीबल मौस्टोंगर थे फाइब ठीक है लिख लो सिग्मा बोर्ड इस स्टोंगर थे पाइब ओन तो अमोनिया के साथ वो कोडिनेट बन बनाता है वो आपका सिग्मा ओन है लेकिन लुटिव जो वैक्वर्ड है है फाइब नियुटार थे विख द वो आपकर मौस्टोंगर होता है तो वाला काम यह साथरा है लिख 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 मकर बन स्टॉंगर देट पाइब ओन जो जो दो को लोगा ओव बन रहे हैं ड़न कि अ कि कि बच्छों और कुश्चन करते हैं सकतर क्या है क्लस कब रता होति यए फिप्टीन से तन हो श्राम को लेक्टर höोग करें होरो यह यह कहीं हो करने mi नहीं हो कर लिए में तकом कर ले आपको मैं कोछिन नीजिस हरा नोट कर लिया था अहला एक और कुछ लेखे लिखते हुरु नाइड्रोजन में तीन हाइड्रोजन अठाकर तीन निधायिल लगा दो अमोनिया के तीन हैट्रोजा अटाक पर मिथाईल लगा तो इसी तरह ये मिथाईल गुरूप है तो ये कारबन के जिगे सिलिकोन सेम फैमिली का है पर थर्ड पीरियड ते हैं इसे मिथाईल गोलते हैं तो इसे सिलाईल गुरूप गोलते हैं ये हो गया ट्राइ एस शाप्ते मेस में कर फिर को एस ला एंज को एँ और स्विए diary एक हम मरं एए और से फिर्ग इस विद रहिए और साबर आ तरो सब्क्रणा है त्यूजर श्यूजर श्यूलय जो त्यूज़िए अंतोरर िन्थ आव हैस ने लिए अंतोरर अंतोरर लिए गए 好吧 जैवेंड़ खिरीएas और जिए लिए अवीं आविड फीर विए विडेड ट्री जिए निए विए ट्री निए भीड दोगिग तुरिए ट्रीखिल आपिर निए अनुट एल इसोन्हिंट यह क्या है प्रामिडल है दोनों की सेफ अलग है पॉर्मूला टाइप सेम है तो सेफ अलग हो सकती है दूटू बैकपोंडिंग और नहीं भी हो सकती नहीं भी हो सकती है उसके लिए हम यह एक्जाम्पन ले रहे है नेक्स्ट दिखो सेकंड पॉइंट तो यहां पर 120 डिग्री आंगे लोगा यहां पर 109 डिग्रीट मेरे टोगा तो बॉन्ड एंगल अलग हो सकता है दूटू बैक मंट आप इस वाले में चेंज और यहां इस पर बैक वंडिक है सकेंट पॉइंट करता है यह थ्यूब्र में इस फोंगर पेस लिए मेश्ट बैस देन ट्रै सिलाय लएंड थैंद थालाय लिए दो नों इए एक्स्टेम पर गूह करता हूं अगले वाला आपके नाइट्रोजन है तीन कारपन से जुड़े हुए हैं लेकिन चौथा लॉन पेर है तो स्टेरिक नंबर फोर हो गए तीन सिग्मा और एक लॉन पेर तीन सिग्मा एक लॉन पेर पोर तो एस्पी थी हैं वहीं सिग्या लेकिन इसके जगह पर अगर मैं सिलिकॉन ले आऊं कार्बन की जगह पर तो सिलिकॉन तो थर्ड पीरियड एलिमेंट है यह कार्बन भी एस्पित्री है यह सिलिकॉन भी एस्पित्री है लेकिन इसके पास दी ओर्वितल तो है एस्पित्री में तीन पी खर्च हुए वेकें डी ओर्विटल तो है इसके पास सारे किसारे त्रेडी ओर्विटल और नाइट्रोजन का यह तूपी तो यह वाला कि यह इदर गूमने चला जाता है नाइट रोजन का जो यह तो अब बताओ मैंने स्टेरिक नंबर क्या बलाय था नंबर छो इसने बाइज नियुक्त वर्बिटल चोड़ों सिलिकोन के पास वेकेंट 3D और विटल है वह एक पास भी पाई डीपाई गाइड और रहे इसके साथ इसके साथ इसके साथ आल्टर्डेट तो इस लोकलाइज हो गया तो लोकलाइज हो गया इसलिए यह इसका जो एक्षुन में स्टॉक्षर है वो है 120 डिगरी के ऊपर इस तरह बैक बॉंडिंग होगा है तो यह आप बैक बॉंडिंग में चला गया तो लोकलाइज नहीं इसलिए स्टेरिक नपर एक से कम हो गया इसलिए अब बताओ इसके पास इलेक्ट्रों पेर इदर ही है नहीं नहीं गया तो यह अच्छा विश्वेस होगा जिसके पास अगर मैं आप से बोलू कि आप मुझे सो क्रोड़ पर देदो तो आपके पास होंगे तो आप दो के नहीं होंगे तो कहां से देदोगे भाइज हाड़ कि तो खाने का मतलब अगर इसमें बैक्वांडिंग नहीं होती तो स्पी 3 होता लेकिन बैक्वांडिंग ओने से स्पी 2 हो पाने पहले पाले पोल्ट एंग्ले लोगभी कि लगभाट होता अब 120 डिगरी है बड़ पंडिंग की पार तो बॉन एंगल भी चैज वोगा तो आप इसके पास लेक्ट्रों पेर है तो अच्छा लिवी स्पेस इसके पास इलेक्ट्रों पेर होंगे तो किसी दूसरी पार्टी को कैसे देगा तो यह वीक बेस हो गया यानि की दोनों कुस्षिशन का एक्समेशन दो वर्ड में चुपाओ है वो है बैक बोंडिंग इन क्राइस लाइलमीन और नो बैक ओंडिंग इन ट्राइमिधाइलमीन वहां पर लेक्ट्रों उधर ही है तो प्रामिडल में रहेंगी मजबूरी है उनकी उत्या का सकते नहीं स सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यहां पर हो गया तू तू पी पाई तू थ्री पी भाई अब मैं बैस एक तो एक्जाम्पल और ले लेता हूं जंदी से एक बिल्कुल ऐसा ही एक्जाम्पल है आपको बताना है यह एंसी ओ यह आईसोसाइनेट होता है न इसमें एक वार मैं मिथाईल लगा देता हूं और एक वार आईसोसाइनेट के साथ मैं सिलाइल लगा रहे हूं प्रिवेलेंसी यह हो गया सिलाइल आईसोसाइनेट और यह हो गया आपका मिथाईल आईसोसाइनेट यह तो लीनियर से सेपका होता है लेकिन यह बैंट सेपका होता है यह अच्छा लिवी स्वेस है और ट्राइस इसलाइल आईसोसाइनेट एक्स्प्लेइन भाई अरे वाई यह नाइट्रोजन पे लोन पेर है लेकिन सिलिकॉन के पास थ्रीडी और्विटल खाली है यह यहां तो कोई खाली नहीं है तो कोई नहीं है तो कोई नहीं तो यहां पे नहीं होगी लेकिन यहां पर नहीं होगी और यहां पर नहीं होगी तो नाइट्रोजन के ऊपर डबल मॉन्स थी पास लूज पैर एक्टि चला गया तो यह एसके पास लोंड पैर एक्टो में है तो यह बेटर भी चला गया लेकर ले लिए इस दिए आप नोप समझ गया वो इस इस परेंग प्रेंगे और हम फिर ब्रीज बोर्डिंगे कल वो भी काफी इंप्रोटेंट है काफी कुछी जाते हैं और फिर कॉंड परमेटर्स तो थी दिन हम थोड़ी बड़ी लेक्शन देंगे फिर हमारी कंट्रोल में आजाएंगे केमिकल बॉंडिंग की आर टो थी जाल बॉंड़ी इंप्रोटें तो थी जार्व कोड़ी आजाएंगे प्रूबाद थी जाएंगे प्रफ।। श्रोटेंगे देंगे केमिकल फिर हमारी को खुछी जाते हैं और मैंट्स